हेलो स्टूरेंट्स आज हम विए पर फर्स्ट संगीत का सेकंड पेपर लेंगे सेकंड थियोरी पेपर जिसके पहले यूनिट का थर्ड टोपिक है पंडित विश्णु दिगंबर पलुसकर या पंडित विश्णु नारण भातकंडी की स्वलेपी का विस्तार पूर्वर देखेंगे स्वलेपी पदती क्या है कि किसी गाने की कवीता अथ्वा साजों पर बजाने की गत्कों स्वर्व और ताल के साथ जब लिखा जाता है तब उसे स्वलेपी या नोटेशन कहते हैं प्राचीन काल में भारत में लगपक 250 इसा पूर्व अर्थात पानीनी के समय स समय से पहले ही स्वलेपी पदती विद्यमान थी किन्तु तब वे स्वलेपी पदती अपने शेशवकाल में ही थी उस समय तीवर और पॉमल स्वरों के भेत तथा ताल मातरा सहीत स्वलेपी नहीं होती थी अपीतु केवल स्वरों के नाम उनके प्रथम अक्षरों के साथ सर मुक्सवर प्रयुक्त हुए हैं तीवर कोमल स्वरों के चिन्न ना होने के कारण वताल मात्रा मीन आदी के अभाव में उन स्वरलिपियों से संगीत विद्यार्ती लाव उठाने में एया समर्थ रहे प्राचीन समय में स्वरलिपी पदित्य का विकास ना होने के और भी कुछ कारण थे जैसे उस समय संगीत कला विशेश्त है किर्यात्मक यानि प्रैक्टिकल रूप में थी अर्थात गुरु मुख से सुनकर ही विद्यार्ती सुक्षा ग्रहन क्या करते थे दूसरा कारण है लेखन प्राणाली वे मुद्रण समद्ली सुविदाएं उस समय आजकल जैसी नहीं थी स्वरलिपी पदित्य का विकास ना होने के तीसरा कारण है रागों को जुबानी यानि मौकिक याद रखा जाता था संगीत कला गुरू से शिष्य को और शिष्य से उसके शिष्यों को शिखाने या कंठस्त कराने की प्रथा दि नेक्स्ट कारण है प्राचिन समय के उस्ताद अपनी कला को अपने पुत्र अथ्वा विश्वशनी शिष्य को भी लिखकर नहीं बताते थे बल्कि सामने बैट कर ही सिखाना पसंद करते थे विध्यारतियों के लिए सुबोध और सरल स्वरलिपियों का निर्मान आज से 80-90 वर्ष पूर हुआ जिसका श्रे भारतिय संगीत की दो महान विभूतियों पन्डीत विश्णु नार्यन भातकंडे वे पन्डीत विश्णु दिगंबर पलुसकर जी को है इनके दोवारन नेज्मे स्वरलिपियों का प्रचार धीरे धीरे समस्थ भारति में होता गया बीच बीच मान केई संगीत पंडितों ने भी अपनी अपनी प्रथक स्वलिपी पद्यतियां चालू की किन्तु व्यापक रूप से प्रचार में ना आ सकी और आज उक्तु दोनों पद्यतियां यानि भातकंडे विपलुसकर जी की पद्यतियां ही लोग प्रिय होकर प्रचार में आ रही है यत्पी इन स्वलिपी पद्यतियों से गायक के गले की सभी विशेष्टा लिपी बत करना संबब नहीं हो सका है उधारणार भारती संगीत की विशेष्टा है जैसे गमा किटकरी, हिराग सोंदर, अलंकार, शूती प्रयोग, स्वरमाधोर ने आदि बारी किया स्वलिपी द्वारा व्यक्त नहीं की जा सकती फिर भी वरतमान सोलिपी बत्दियों से संगीत विद्यारतियों को जो साहिता मिली है और मिल रही है उसे भुलाया नहीं जा सकता शिरी बादखन्डे जी ने पुराने घरानेदार उस्तादों के गायनों की सोलिपी तयार करने में बहुत ही परिश्रम किया था उन्होंने समस्त भारत का ब्रह्मन करके उस्तादों की सेवा तता खुशामत करके सोलिपी तयार की उस समय कुछ ऐसे भी उस्ताद थे जो अपनी गानी की सोलिपी किसी प्रकार दूसरे व्यक्ति को बनाने के आग्या नहीं देते थे च्री भातकंडेजी ने बड़ी युक्ती और पोशन से परदों के पीछे चिप चिप कर उनका गायन सुना और सोलिपिया तयार की तथा बहुत सी सोलिपिया ग्रामफन रिकोर्डों द्वारा भी तयार की इस प्रकार केई हजार चीजों की स्वरलिपियां तयार करके उन्होंने क्रमिक पुस्तक नालिका नामक पुस्तक में प्रकाशित कराकर संगीत विद्यार्थियों का मार्ग प्रशेश्ट कर दिया इसी प्रकार पंडित विश्णु दिगंबर पलुसकर ने भी केई पुस्तके तयार की पलुसकर जी की स्वालिपी पद्धती जो प्रारम में उनके ज़ौरा चालू हुई थी अब उसमें कुछ परिवर्तन आ गया है यही कारण है कि विश्णु दिगंबर जी की प्रारंबिक मुल पुस्तकों में तथा आज उनके विध्यालों में चलने वाली राग विज्यान आदी पुस्तकों के चिन्नों में काफी अंतर पाया जाता है तथा फी वरतवान स्वालिपी पद्धती उनकी प्राचिन पद्धती से अधिक सुविधा जनक है पलुसकर जी की परिमार्डे स्वालिपी पद्धती जो आजकल प्रचार में आ रही है वो इस प्रकार है अब हम देखेंगे वित्यार्टियों विश्वी देखेंगे पद्धती के स्वालिपी चिन यह आप देख रहे हैं जिन स्वारों के उपर नीचे कोई चिन्द नहीं होता वे मद्धे सब्टक के शुद्ध स्वार समझे जाते हैं जैसे रेगामापा जिन में उपर और नीचे कोई भी चिन्द नहीं है दूसरा है जिन स्वारों के नीचे हलंद का निशान होता है उन्हें कोमल या विक्रत स्वार मानते हैं जैसे रेगा धरनी आप देख रहे हैं नीचे हलंद का चिन्द है तीसरा है तीवर या विक्रत मद्यम को उल्टे हलंद दुवारा इस प्रकार दिखाते हैं मा के नीचे उल्टे हलंद हैं उपर बिंदि वाले स्वर मंद्र सब्तक के स्वर माने जाते हैं जैसे पधनी जिसके ऊपर बिंदिया लगी हुई है जिन स्वरों के ऊपर खड़ी लकीर होती है फितार सब्तक के स्वर होते हैं जैसे सारे गामा इन स्वरों के ऊपर आप देख रहे हैं खड़ी लकीर हैं अब हम देखेंगे स्वर्बर मात्राओं के लिए किस प्रकाट चिन रखे जगे हैं, क्रोश का चिन चार मात्रा के लिए, सा के नीचे आप क्रोश का चिन देख रहे हैं, कि अई सबसे हैं कि यह उलता एक जिन जो है तो मात्रा के लिए प्रयूक्त होता है च के मात्रा के लिए आप इंडेक्स में देख रहे हैं। चारन के लिए अवग्रे चिन S का प्रयोग करते ने जीद के अक्षरों के लिए अक्षरों के ठहराओ के लंबा करने के लिए बिंदू का प्रयोग किया जाता है, जैसे ग, डेश, ग, ग, एस, एस, प, और, नेक्स्ट है, स्वरों के नीचे, वन उपन त्री, या वन उपन सिक्स इत्यादी लिखा हो, तो वहां, एक मातरा में तीन, या छे स्वर बोले जाते हैं, किसी स्वर के उपर कोई दूसा स्वर लिखा हो, तो कण स्वर यानि ग्रेश नोट के रूप में प्रयोग करते हैं, ताल के सम के लिए एक चिन लगाते हैं, खाली के लिए प्लस का चिन प्रयोग होता है, तथा अन तालियों के लिए क्रमेशे उन गिंतियों का प्रयोग करते जिन गिंतियों पर ताल लगानी होती है। यह थे शोरों के नीचे उपर कोई चिन नहीं होता उन्हें शोरों कोई शोरों मानते हैं। दूसरा है जिन स्वरों के नीचे आडी रेखा खीच दी गई हो उन्हें कॉमल स्वर कहते हैं जैसे रेग धानी के नीचे आडी रेखा खीची हुई है नेक्स्ट है तीवर मद्यम की पैचान के लिए मा के उपर एक खड़ी लकीर खीच दी जाती है जैसे मा के उपर हलंत है नीचे बिंदु वाले स्वर मंदर सब्तक के माने जाते हैं जैसे मापाधा आप देख रहे हैं नीचे बिंदी है ये स्वर मंदर सब्तक के माने उपर बिंदी वाले स्वर तार सब्तक के माने जाते हैं, जैसे गर एसा जिनके उपर बिंदी है, ये तार सब्तक के स्वर है, बिना बिंदी वाले स्वर मद्दे सब्तक के समझने चाहिए, जैसे पामागा जिनके उपर और नीचे कोई भी बिंदी नहीं है, ये स्वर मद्द बढ़ा कर गाते हैं जैसे श्याम के बीच में दो अबग्रे हैं तो हम इसे दो अबग्रे बढ़ा कर गाएंगे जिस स्वर के आगे जितनी पड़ी लकीरे हों उस स्वर को उतनी मात्रा बढ़ा कर गाते हैं जैसे गा के आगे तीन डेश हैं तो हम उसे तीन मात्रा बढ़ा कर गाएंगे, केई स्वरों को एक मात्रा में गाना बजाने के लिए अर्थ चंद्राकार इस चिन्न का प्रयोग होता है, जैसे पामा का इनको हम एक मात्रा में गाने के लिए अर्थ चंद्राकार चिन्न का प्रयोग करेंगे, अत्वा रेगा माप को एक मात्रा में गाने के जो आप देख रहे हैं डेक्स में स्वर के ऊपर इस प्रकार के चिन को मीड कहते हैं जैसे मां पधानी मां से नी तक इसमें मीड है अर्थाथ यहां पर मध्यम से निशाद तक मीड ली जाएगी यानि मां से नी तक स्वरों को बिना तोड़े हुए गाना है नेक्स्ट है किसी स्वर के ऊपर कोई स्वर दिया हो तो उसे कंड स्वर समझना चाहिए जैसे पर के ऊपर गर लिखावा है अर्थाथ गर को जरा चूते हुए पर स्वर को गाना या बजाना है नेक्स्ट है जो स्वर कोई स्वर कोई स्वर कोई दिया है अर्थाथ एक मात्रा में चार स्वर गाई जाएंगे जैसे पा को इस प्रकार पोस्टक में लिखेंगे हम जिसे गाने के लिए हम धापा मापा इस प्रकार हम गाएंगे ताल में सम दिखाने के लिए रोस का चिन होता है हाली के लिए शूनने के चिन का प्रयोग होता है सम को पहली ताली मान कर अन तालियों के लिए क्रमे से दो, तीन, चार आदी संख्याय लगाते हैं वाद्य में स्वर को अंदोलित करने की किरिया जमजमा कहलाती है नीचे दो बिंदिय वाले स्वर अती मंद्र सक्तक के होते हैं जैसे गर सा मा के नीचे दो दो बिंदिया ये अती मंद्र सक्तक के स्वर है उपर दो बिंदिय वाले स्वर अती तार सक्तक के होते हैं जैसे सा मापा के उपर दो दो बिंदिया है या ती तार सक्तक के माने जाएं जहां पूल का चिन हो वहां एक मातरा चुप रही है जहां कोमा का निशान हो वहां एक मातरा ठहरी है तो यह थे विद्यार्तियों पंडित विश्णु जिवंबर ये पंडित पात कांदेजी स्वाली भी पतक्तियों केचेनी